हेलो एवरिवान वेल्कम बैक तो माई चैनल और आज हम बनेंगे गड़वाली स्टाइल एक करी सबसे पहले हम एक जो है वो फ्राइ कर लेंगे उबाल के 5-6 मैंने एक लिये हैं और इनको फ्राइ कर लिया है और इनको निकाल लेंगे इकड़ाए में हम और मस्टर्योल डालेंगे 2-3 Watson और इसको अच्छे से गरम कर लेंगे मस्टर्योल को और उसके बादres में ढालेंगे हम जीरा जीरा आम जीरा मारा हो गया है हम इसमें 3-4 ओनियन चॉप करके डालेंगे और इनको अच्छे से फ्राइ करेंगे और उन्हें हमारे फ्राई हो गए हैं अब हम इसमें टमाटर डालेंगे दो से तीन कट करके और दो से तीन ग्रीन चिली भी डालेंगे इसमें और इनकों अच्छे से फ्राई करेंगे अब हम इसमें जिंजर गालिका पेस्ट डालेंगे एक टेबल स्पून और उसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें और फ्राई करेंगे और अब मसाले डालेंगे इसमें सारे नमाक रेड चिली पावडर तर्मरीक पावडर कोरियंडर पावडर गरम मसाला पावडर सॉल्ट यह सारे मसाले डालेंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी ताकि मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएं इसमें और पक जाएं तुमाटर और मसाले सारे अच्छे से मिक्स हो जाएं और अब मैंने इसमें आदा टेबल स्पून ग्लैक पैपर पॉडर डाला है और एलाची पॉडर डाला है आदा टेबल स्पून और मसाला हमारा अच्छे से फ्राय हो गया है और अब हम इसमें आलो डालेंगे दो से तीन आलो मैंने अच्छे से दो के और बिना छिलका उतारे मैंने ये नए वाले आलो हैं विंटर में जो आते हैं और उनको कट करके एक आलो के दो ये चार पीस करने हैं अगर बड़े हो तो चार पीस और छोटे हो तो दोई पीस करने और उसको डालेंगे मसाले में और इसको ढखके 15-20 मिनिट पकाएंगे 15-20 मिनिट वाड़ हमने डखकन ने खाटाया है तो देखे अब आलू हम चेक करेंगे अगर हमारे आलू पक गया होंगे तो फिर इसमें जितना आपको सूप करना है उसके हिसाब से आप पाने डालिए आलू चेक कर लिए हमने आलू हो गए हमारे अब इसमें आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से पाने डालिए मैं एक से डेट ग्लास के असपास इसम और डेवी हमारे एकदम रेडी है और हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे थोड़ी सी और फिर इसको चैतरा मिक्स करेंगे गेस करेंगे ग्रेव यह मारी थे रोगे हमें इसे निकाल के मिट्टी का बावल में निकाल लेंगे हुआ असमें निकालके यह अनकाल पर उमने आइक फ्राय करें रख करें रहे покуп पुराज का अधेंगे उनको अधिक ए कदमयरे श्करवाला हो करें अगर आपको में रैस्पी पसंद आई हो तो प्लीज में चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू